इतिहाद न्यूज को देखने से पहले सब्सक्राइब कीजिए हमार चानल को लाइक कीजिए और बेल आइकाउन पर क्लिक कीजिएगा फर्स्ट आप अपस्थित आप तमाम लोगों को जो यहाँ इस मैदान में मौजूद है और जहां तक हमारी आवाज पहुच रही है आप तमाम माताओं बहनों को भाईयों को किसान मजदूर दोस्तों को नौजवान साथियों को दुकांदार भाईयों को मेहनत मजदूरी करके अपना भरन कोशन करने वाले आप तमाम महनत का साबाम को मीडिया के साथियों को और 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 अर्गनाजिंग कमीटी के तमाम सदस्यों को सभी वॉलिंटियर को मैं करांतिकारी इस्तक्पाल करता हूँ आपको जयतिम और लाव सलाम पेस करता हूँ दोस्तों आप सब लोगों को मालूम है कि आज एपीजे अब्दुलकराम की जयति है इस मंच से मैं एपीजे अब्दुलकराम के जन्म दिवस पर पूरे देश को बढ़ाई देना चाहता हूँ और पधान मंत्री जी ने भी एपीचे अब्दुलकराम को बढ़ाई दी है पधान मंत्री जी जहां बैटते हैं उनका जो कार्याले है डिल्ली में उसके पास जो इंडिया गेट है उस इंडिया गेट की सरकों पर उसके बगन में जो जंतर मंतर है वहां पर देश के कुछ हैसे पडिवार के लोग जिनके बच्चों को जिनके पडिवार के सरस्यों को मार दिया गया या गायोप कर दिया गया है वो लोग आज अपने हक अधिकार के लिए नयाय मांग रहे हैं उन पडिवारों में नजीब की अम्मी फातिमा जी यह सवाद पूच रही है सरकार से कि अमित साह जो देश के जिलिग्रिह मंतरी हैं बताएं कि उनका बच्चा कहा है नजीब कहा है गौरी लंकेश की बहन कविता लंकेश सरकार से पूछ रही है कि हमारे बहन को अभी तक न्याय क्यों नहीं मिला है इस्पेक्टर सुबोच सिंग की जो हत्याव कर दी गई उत्तर प्रदेश में उनके पड़िवार के लोग पूछ रहे हैं कि उनकी हत्याव के आरोप में सामिल जो लोग हैं भाजपा के नेटा उन आरोपियों को जेल से निकलने के बाद माला क्यों पहिना रहे हैं उनका स्वाध़ प्यों कर रहे हैं अभी हाल के तिनों में उत्तर प्रदेश में जिस तरीके से भर्जी एंकाउंटर किया गया है जो धर्ती मंदिरों की धर्ती है दरगाहों की धर्ती है मस्जिडों की धर्ती है बुद्ध विहारों की धर्ती है गुरुदारों की धर्ती है चर्चों की धर्ती है करनाटका की अमहान धर्ती जो वसवन्ना की धर्ती है गुलवर्गा की अमहान धर्ती जो बंदा नवाज की धर्ती है उस धर्ती से खड़ा हो करके मैं सरकार से पूछ रहा हूं कि मोदी जी आपने एपीजे अब्दुलकराम को बढ़ाई दी है अगर आज नजीब भी पढ़ इस देश में जो बोलने वाले लोह हैं जो बोलने वाली संस्थान हैं जो इंस्चीटिशन है है उसillon अभश एंटी निश्नल करके प्विदनाम किया ahora उस इनुवस्टी को जहां का मैं छात्र रहा हूं जहां का छात्र नजीब है उस इनुवस्टी को आपके वह से में सज आया हो सरकारी विश्विध्यालियों को बंद जड़ देना चाहिए क्योंकि वहाँ पे नक्सली पनते हैं उस इनवस्टी के बारे में कहा जाता है कि उस इनवस्टी के ऊपर पड़माने बंद गिरा देना चाहिए क्योंकि वहाँ पे एंटी नेशनल रहते हैं लेकिन उसी से सरकार को इतनी नफरत क्यूं है सरकार को इतनी नफरत इसलिए है कि पब्लिक फंडेड इन्वस्टी में पहत करके नजीब भी एपीजे अब्दुलकलांग हो सकता है और पब्लिक फंडेड इन्वस्टी में पहत करके एक मजदूरीन का बक्चा भी रोल पे ख़़ा हो करके सीना तान करके, आख में आख दाल करके सवतार से सवाल पूछ सकता है ये पॉब्लिक फंडेर इन्वस्टी की ताकत होती है और पॉब्लिक फंडेर इन्वस्टी में ये बार-बार सावित किया है कि अगर आप लोगों को एक अच्छी सिख्छा देंगे तो इंसान एक अच्छा नागरिक बनेगा अच्छे नागरिक से एक अच्छे समाज का निर्मान होगा अच्छे समाज से एक बहतर देश बनेगा और एक बहतर देश से एक बहतर दुनिया की कल बना की जा सकती है इसलिए आज Public Funded University को बरवाद किया जा रहा है और उसी बरवादी का एक नजारा आप गुलवर्गा के लोगों ने देखा गुलवर्गा इन्वस्टी को कुलवर्गी जी के नाम पे रखा गया है कौन है कुलवर्गी? कुलवर्गी का एक नाम आप लोग सुने होंगे कि किस तरीके से सवाल पूछने के चलते कुलवर्गी की हत्या कर दी गई किस तरीके से सवाल पूछने के चलते गौरी लंकेस की हत्या कर दी गई और आज उसी इन्वस्टी में सरकार से सवाल ना पूछा जाए इसलिए वाइस चांशलर ने चाप लुशी करते हुए पर्मिशन केंसिल कर दिया तो मैं वाइस चांशलर से पूछना चाहता हूँ कि आपने पर्मिशन केंसिल कर दिया बहुत अच्छी बात है थोड़ा basic physics अगर पहे होते तो आपको समझ में आता कि जिस चीज को जितना दबाव गए वो चीज उतनी केजी से उपर रुच्टे के ख़़ा होगा इस बाट के सब्सक्राइब आईए आईए इस मैदान में और देखे यहां का नजारा कि कैसे हज्जारों विद्यार्थी कैसे हज्जारों नागरिक जो अमन पसंद हैं जो डक् सब्सक्राइब के सपनों का भर्ग बनाना चाहते हैं उस मैदान में डट करके खड़े हुए हैं इतनी भी बात समझ में नहीं आती है डिजिटल इंडिया भी आपके लिए जुमला ही है क्या अगर डिजिटल इंडिया है और डिजिटल इंडिया हो रहा है तो आप फिजिक पे लाइव कर रहे होंगे, इसका क्या कर लिजेगा, और ये बात सिर्फ गुलवर्जा में नहीं, सिर्फ करनाटका में नहीं, पूरे हिंदुस्तान में घूंज रही होगी, कि इनवर्स्टी के वाइस चांसलर ने सरकार के सामने कैसे चाफुरू सिकरने का काम दिया है, इमा इसलिए बचा लीजिए, कि आप से पहले अगर लोगों ने अपना इमान बेचा होता, अंग्रेजों के सामने चापलू सी की होती, अंग्रेजों के साथ बैठ करके चार पर त्रचा किया होता, तो आज युनिवर्स्टी नहीं होती और आप वाइस चांसलर नहीं होते, किस आप आपसे सवाल पूछेंगे हम ये पूछेंगे के हिंदुस्तान की एसी हालत क्यों बनाई जा रही है क्यों दिन रात नफरत मोबाईल पर टीवी पर लोगों के सामने परोसा जा रहा है क्यों दिन रात दंदा की राजनिती की जा रही है क्यों दिन रात मंदिर और मस MU forgiveness किया जा रहा है हमें इसी धर्म से कोई दिक्कत नहीं है हम तो सम्भिधायन कि उस दार्णा को मानते हैं कि यह हमार अग्षार करा tiver अगर 먹을 जाना चाहते हैं तो हम मंदिर जाएंगे हम मस्जिद जाना चाहते हैं तो हम मस्जिद जाएंगे हम गुर्दवारा जाना चाहते हैं तो गुर्दवारा जाएंगे हम चर्च जाना चाहते हैं तो चर्च जाएंगे हम बुद्ध बिहार में जाकर के बुद्धम सर्णम करच्छामी करना चाहते हैं किसी में इंसान को अपना धर्म मनने की पूरी इजाजत है लेकिन धर्म के आधार पर धर्म जो आपका एक नीजी मामला है आपका एक विक्तिकत मामला है आपका एक प्रावेट चीज है आज उसके नाम पे राजनिती क्यों की जा रही है उसके नाम पे राजनिती इसलिए की जा रही है ताकि इस देश के नोजवान जो बेरोजगारी से जूझ रहे हैं वह इस देश में TV चैनल ओका प्राइम टाइम numbers इस देश मैं इस देश में जिस तरीके से रोच बरोच महिलाओं के ऊपर दलीटों के ऊपर आजिवाशियों के उपर किसानों के उपर मजदूरों के उपर जो अत्याचार और हमने हो रहे हैं वो प्राइम का न्यूज नहीं बने यह नहीं बने कि 2014 से पहले आप तमाम लोगों को याद होगा आपके घर के आसपास भी रिलाइंस का पेट्रोल पंप खुला होगा और 2014 से पहले वो सारे पेट्रोल पंप बंद हो गए थे जब मुदी जी आये सरकार में तो सिर्फ पेट्रोल पंप खुला ही नहीं रिलाइंस का पेट्रोल पंप चालू ही नहीं हुआ सरकारी कंपनी भारत पेट्रोलियम बिखने को तैयार हो गई है इस बात को सोचिए कि जब आप के दिमाग में दंगा भरा जा रहा होता है जब आपके दिमाग में हिंदू और मुसल्मान भरा जा रहा होता है जब आपके दिमाग में नफर्ट थूसा जा रहा होता है ठीक उसी वक्त जो आपका बुनियादी अधिकार है पढ़ने का अधिकार इलाज पाने का अधिकार यहाँ से वहाँ जाने का अधिकार आत्म सम्मान से सर्फ रेस्टेक्ट से अपनी जिन्दगी जीने का अधिकार वो आपसे छीना जा रहा होता है लोग पूछ रहे हैं कि हर्याना और महारास्त का चुनाओ किस नाम पे लड़ा जा रहा है हर्याना और महारास्त का चुनाओ हर्याना और महारास्त के मुद्दे पे नहीं कस्मीर के मुद्दे पे लड़ा जा रहा है ऐसा क्यों हो रहा है ऐसा इसलिए हो रहा है कि पिछले पांच साल में हरियाना और महारास्त्रा में जो भाजपा की सरकार रही है उसके पास दिनाने को कोई काम नहीं है वो यह नहीं बता सकते हैं कि महारास्त्रा के किसान आत्म हत्या क्यों कर रहे हैं वो यह नहीं बता सकते हैं कि एकॉनमी नीचे क्यों जा रही है वो यह नहीं बता सकते हैं कि इस देश में एक साल में पंच लाख इंजीनियर पैदा होते हैं और एक लाख पचास हजार लोगों को भी नौखरी नहीं मिलती है वो इस सवाल का जवाब नहीं दे सकते हैं कि जो वादे उन्होंने किये थे कि किसानों की आई दोगुनी की जाएगी आपके खाते में 15 राख रुपया पहुंचाया जाएगा किसानों को उनके फसल का उचित मुल मिलेगा नौजवानों को दो करार नौकरी मिलेगी ये तमाम सवाल आज गायब कर दिये गए हैं और उन तमाम सवालों को गुमराख करने के लिए ये जरूरी है कि हमको आपस में लडाया जाए और एक बात मैं आप लोगों को याद दिलाना चाहता हूँ हिंदुस्तानियों को आपस में लडाकर राज करने की नीटी किसकी रही है किसकी नीटी रही है अंग्रेजों की नीटी रही है बहुत सही जवाब दिया आपनी अंग्रेजों ने हमारे साथ कौन सी नीटी अपनाई दिवाई देन रूल आपस में लडाओ, हिंदू मुसल्मान कराओ, मंदिर मस्जित कराओ, दंगे करवाओ हिंदुस्तान के लोग आपस में लडते रहेंगे और ये कहीं आजादी की मान नहीं करेंगे यहां से इस मंच से हमको इस बात के लिए गर्व महसूस होना चाहिए कि हिंदुस्तान के लोगों ने अंग्रेजों की उस साजिस को समझा इसी लिए राम परसाथ बिश्मिल और अस्फाक उल्लाख खान की दोस्ती की मिशाल दी जाती है राम परसाथ बिश्मिल को मुसल्मानों के बारे में बहुत सारी गलत धारना है थी लेकिन जब उनकी दोस्ती अस्फाक से हुई तो वो दोस्ती ऐसी हुई कि राम परसाथ बिश्मिल कब अस्फाक उल्लाख खान हो गए और अस्फाक उल्लाख खान कब राम परसाथ बिश्मिल हो गए यह पता ही नहीं चला एक बार अस्वाफ उल्लाख खान ने रमपरसाद बिश्मिल से कहा कि यार तुम तो हिंदी हो तुम तो हिंदू हो तुम्हारे हैं पुना जनम की बात होती है इसलिए तुम कहते हो कि हे इश्वर मुझे बार बार हिंदुस्तानी बनाकर इस धर्ती पर भेजो ताकि मैं बार बार इस धर्ती की सेवा कर सकूँ और अंग्रेजों के खिलाफ लर करके अपने मुल्क को आजाद करा सकूँ अस्वाफ ने कहा कि मेरे पास मेरे धर्म में पुनर जनम की बात नहीं की गई है इसलाम में पुनर जनम की बात नहीं की गई है लेकिन अगर हमारी मुलाकात अल्लाह से होगी तो मैं कहूंगा कि या अल्लाह एक जीवन और दे दे एक बार और हिंदुस्तान के लिए फासी पचड़ने का जी चाहता है पनितर वोने लहा कि सर्फरोसी की तमन्ना अर्व हमारे दिल में है देखना है जोड कितना वाजुए कातिल में है यह हिंदुस्तान है इस हिंदुस्तान की विरासत में सव की कुरवानियों का इतिहास है इसकी विरासत साजी संस्कृति का है साजी सहादत का है और यह जो साजा विरासत है इस साजे विरासत को आज तोरने की कोशिस की जा रही है मैं आपको याद दिलाना चाहता हूँ कि ये कोशिस हिंदुस्तान के साथ एक बार हुई और इस कोशिस में अंग्रेज कामियाब हुए और जो उस वक्त के अफसरवादी नेता थे उनके अफसरवाद के चलते हिंदुस्तान को आपस में बाटा गया है हिंदुस्तान के लोग है भारत के मेरे लोग है इंडिया के मेरे बास्यों मैं आप से यही कहना चाहता हूँ कि हिंदुस्तान को फिर से बाटने की साजिस की जा रही है और दुख की बाद ये है कि इस साजिस के खिलाब जो लोग आवार उठाते हैं जो लोग भगत सिंग के रास्ते पे चलते हैं डक्टर बाबा साथ भीम राम बैकर भगत सिंग के सपनों का हिंदुस्तान मनाना चाहते हैं उनको देश द्रोही कहा जाता है और गदार को कायर को आज भारत रत्न देने की बात की जा रही हैं लेलो भारत रत्न तुम्हारी सरकार है लेलो भारत रत्न बनालो अपने नाम पे इनिवस्टी बनालो अपने नाम पे सरकें लेकिन इतिहास तुमसे बार-बार यही सवाल पूछेगा कि ए काईलो जब भगत सिंग फासी पे जूल रहे थे तो तब तुम अंग्रेजों से माफी मांग रहे थे यह इतिहास बार-बार तुमसे पूछेगा इतिहास इनके पक्च में नहीं ख़़ा है इसलिए यह चाहते हैं कि इतिहास परहाने वाली यूनिवस्टी को भी बर्माद कर दिया जाए इसलिए आप देखेंगे कि जो सुवर सुवर जाकर के साखा में प्रणायूं करने वाले लोग है उनको वाइस चांसलर का अच्छा अच्छा पोश्ट दे दिया गया है इसलिए आप देखेंगे कि कॉलेज और विश्वर जिद्यालों को तबाह इसलिए किया जा रहा है कि जब इस देश का जो सोशित प्यूरिक आवाम है वो इतिहास परहे और सवाल पूछे कि हमारा इतिहास क्यों नहीं लिखा गया तो उस सवाल को गुमराह किया जा सके अभी कुछ दिन पहले RSSS प्रमुख मुवान भागबद भाशन दे रहे थे इसी तरह के मंच पे मंच पे ख़ड़ा होकर के उन्होंने कहा कि लिंचिंग भारतिय परमपड़ा का सब्द नहीं है ठीक बात है लिंचिंग अंग्रेजी का सब्द है भारतिय परमपड़ा का सब्द नहीं है लेकिन एया मोहन भागबद जी सुबह उठ करके डंडा लेकर के जो आप साखा में ऐसे करके मैं हाथ उठा के प्रणाम करते हैं यह कौन सी भारत्य परंपरा आप करने का तरीका है यह सफ़ाल मैं आप से पूछका हूं किसके आंख में धूल जोक रहे हैं हिंदूस्तान गांक ह मैं धूल इसके आंख में धूल जोगने का प्रयास एक बार सिकंदर ने भी किया था, मूझ खा करके वापस गया था, आप भी काम्याग नहीं होने वाले हैं, इस बात को आप अपने दिमाग में डाल दीजिए। इस बहन है हमारी CRPF में काम करती है बेचारी, और उसके मुझ से यह कहा गया कि मैं कनहया के सीने में तिरंगा जंडा गार ना चाहता हूं, कोई जाए और कनहया के सीने में तिरंगा जंडा गार दे, मेरे सीने पे अगर इस देश की आन बांसान तिरंगा अगर गारा जाएग तो इससे जाड़ा गर्व की कोई बात नहीं हो सकती है, मैं खुशी खुशी इसको स्विकार करूंगा, लेकिन बहन ये बताओ, मैं तुमको तुम्हारे इस बात के लिए जिम्मेदार नहीं मानता हूं, ना मुझे तुमसे कोई सिक्वा है ना सिकायत है, मैं सिर्फ और के लिए धन्यवाद करना चाहता हूं, लेकिन तुम जिस युग में रहती हो, ये युग सूचना का युग है, कहते हैं कि इन्फॉर्मेशन का टाइम है, दुर्भाद की बात ये है, कि तुम्हारे पास इन्फॉर्मेशन नहीं, मिस इन्फॉर्मेशन पहुचा है, अगर पहुचा होता, तो तुमको पता होता मेरी बहन, कि जिस CRPF में तुम काम करते हो, उसी CRPF में काम करते हुए, मेरा एक भाई बीड़गती को प्राप्त हुआ था, उसको सहाधत हुई थी, तुम हमारे खिलाज नहीं बोलती, तुम हमारे साथ आकर के खड़ा होती, तुम सि बात बोलने के चलते उसको उसकी नौकरी से बरखास्त कर दिया गया, यह इस देश की हकीकत बनती जा रही है, कि जो लोग सच बोलने की कोशिश कर रहे हैं, उनको एंटीनेशनल बताया जा रहा है, लेकिन इनके लिए सबसे ज्यादा तकलीफ की बात ये है, कि जिस इन्व बात को, सच की आवाज को कोई नहीं चुपा सकता है, आप जितने भी कोशिश कर लें, लोगों के हाथ में, आप तिरंगा के नाम पर जो इस देश की सभ्यता और संस्कृती है, उसको जो आप खराब करने की कोशिश कर लें, ये कोशिश में आप काम्याब नहीं होने वाले हैं, हमको मालूम है, कि आपके पक्ष में चीज़ें चली गई हैं, पक्ष में चीज़ें कैसे चली गई हैं, तो आपको जो आज सकता करने का मौका मिला है, उसमें सिर्फ आपकी काविलियत नहीं है, उसमें विपक्ष का नकारापन भी सामिल है, अगर विपक्ष का नकारा लेकिन याद रखिएगा कि आप पॉलिटिकल पार्टी को दरा सकते हैं जो लोग राजनीती में धुस्ताचार करके पैसा जमा कर लिये हैं उनको आप ED से धमका सकते हैं उनके घर पे आप CBR भेज सकते हैं लेकिन हम तो कवीर को मानने वाले लोग हैं कविरा खरा बजार में सब की मांगे खैर ना के हुसे दोस्ती ना के हुसे बैर हम ED से नहीं डरने वाले हैं गुरुजी हम CBI से नहीं डरने वाले हैं हम आपके फर्ची मुकतनों से नहीं डरने वाले हैं और इस देश का जो नौजवान है वो सवाल पूछेगा क्योंकि हम ये समझते हैं कि आप जितना भी नफरत का नसा चाहा लीजिए नसा कैसा भी हो अगली सुबह उतर जाता है वो सुबह आएगी और इसी देश के मज़वान आप से सवाल पूछेंगे जैसे अभी पंजाब और महारास्टरा बैंक के लोगों का जो पैसा लूट लिया गया आज ही एक दुखत ख़बर आई कि उसमें एक खाता धारक जिसका 80 लाख रुपया जमा था उसकी माउठ हो गई वो जो खाता धारक है जो बार-बार आज आकर के कैमरे के सामने कह रहे हैं कि मोदी जी हम आप ही को वोट दिये थे हमारा पैसा वापस करा दीजिए ये आवाद सिर्फ एक जगा से नहीं हर गाउ से हर घर से निकलने वाली इस बात के लिए आप तयार रहेंगे आज कितनी भी कोशिश कर लीजिए कितना भी प्रचार आप कर लीजिए करार और अरवर रुपया आप बरबाद कर लीजिए लेकिन आपका सब सामने आएगा एक मज़ेदार चीज आपने देखा है मोदी जी के परचार पर करोर रुपया खर्च किया जाता है ये बताने के लिए कि मोदी जी गरीब थे करोर रुपया खर्च किया जाता है कि मोदी जी गरीब थे ऐ देश के गरीबों मोदी जी गरीब थे तुम गरीब हो और मैं तुम्हारे परिसे सही तुमको बता रहा है कि वह गरीब थे इस दुस्पचार का सिकार मत बनेगे सच से सवाल कीजिए मोदीजी अगर गरीब थे तो गरीबों के परती उनको यदि संभाख संबेदना है अगर वो चार बेशते थे यदि उनकी मा मजदूरन थी तो आज जो मजदूर है आज जो चाय बेचने वाले है आज जो देश के गरीब है उनके लिए आपने क्या किया है मैं ये पूछना चाहता हूँ कि जब आप सरकारी स्कूल कॉलेज के बज़ेट को घबं कर देते हैं तो किसका बच्चा नहीं पढ़ता है अमीर का बच्चा को पढ़ने में दिक्कत होता है कि गरीब को बच्चा को पढ़ने में दिक्कत होता है जब आप रेल बेच दिजिएगा तो किसको इधा से उधा जाने में दिक्कत होगी अमीर को दिक्कत होगी की गरीब को दिक्कत होगी गरीब को दिक्कत होगी न तो मोदी जी जब आप गरीब थे तो जो गरीब हैं उनके उपर अत्याचार क्यों कर रहे हैं मैं ये सवाल पूछ रहा हूँ यही हमारा सवाल है यही हमारा प्रशु है करोणों रूपय उपर चा कि जो बात आप बोलते थे उसमें से आप कुछ बात तो लागू कर दीजिए मोधी जी के पुराने भासन को सुनिएगा मोधी जी कहते थे कि अगर देश में एक मजबूत परधान मंतरी होता तो रुपिया कहीं नीचे नहीं जाता मन करता था कि वाप्रिवापियार्मी कब देश का परधान मंतरी बनेगा और जब पधान मंत्री हो गये हैं, रुपिया रोज नीचे जा रहा है, तब एक सवाल नहीं बोल रहे हैं, एक रुपिया क्यों नीचे जा रहा है, जब मुख मंत्री थे तो भासन देते थे, कि मैं मर चाओंगा लेकिन मैं आधार योजना को लागू नहीं होने दूँगा, आए भी, आधार योजना लाए भी, और मरे भी नहीं है, एक तम जीता जागता, खरे हैं, जब मुख मंत्री थे तो कहते थे, कि GST सबसे खरार योजना इसको कभी नहीं लागू होना चाहिए, अब सरकार में हैं, पधान मंत्री हैं, GST लागू के करतिये हैं, और उनको माल हम सेक्रों बार उसमें परिवर्तन किया गया है, सरकार खुद बजट ले करके आती है, और कहती है कि कॉर्परेट्ट टैक्स लगाने से डेश को फाइड़ा होगा, इसलिए हमने कॉर्परेट टैक्स लगाया है, और जब मंदी आती है, तो चुप चाप, जो फिनांस मिनिस हैं चुप चाप corporate tax को घटा देते हैं देश को पता नहीं चलता है अरे अपनी बात पे तो ठीके रहते एक कहावत बारवार कहीं जा रही है बारवार एक बात कहावत कहीं जाती थी कि जूठों की बात पे और घोरों की लात पे कभी भरोशा नहीं करना चाहिए अब यह तो चाहर और जिसने यहे ठीखे हुए हूं और मज़रर बात यह है कि मौन भागवता अपने भाषन में गौतम बुद्ध को याद कर रहे Wow और यह बताने की कोशिश कर रहे थे कि इनको बुद्धियम न बड़ा भदॉसा न कौन मंत्री माल गए तो कहा कि हमने दुनिया को बुद्ध दिया है, देश में आए करेगा मैं घूझके मारेंगें, इसका बुद्ध से क्याले न देना है, जो दिन रात युद्ध की करता हो उसको बुध कहां से समझ में आएगा बुध्ध तो कहते थे सठय लिक्वार्श की बात ये तो करते जू टूकर हिंसा की बात बताईयो इनको पुध्र से क्याली न जैना है और बुध्र ने कया कहा बुध्र ने कहा कि सठ्य वह नहीं है जो आप बोलते हैं यहां करके हम कुछ भी बोलते हैं सत्य वो है जो हम करते हैं और इनके करने और बोलने में जमीन आस्मान का फर्क है बोलने के लिए तो यह यह भी कहते हैं कि महात्मा गांधी रास्ट पिता थे बोलने के लिए तो यह भी करें कि जो है महात्मा गांधी को महान साबित करते हैं लेकिन अपनी साखाओं में लोगों को सिखाते हैं कि महात्मा अंगली बहुत खड़ा वा दिये था और गोर्से की पुजा करते हैं तो इनकी कथनी और पानी सदागों पिलना है मेहनत कसका पसीना है जैसे मधीजी कौन सा हम दो जो है मतलब एर कंडिशन में पैदा हुएं कि पसीनों नहीं निकलेगा खलियां के आदमी हैं पसीना निकलेगा इसमें क्या दिक्षन पसीना है हम लोगों का जो ही है सब सामने है कहते हैं पर्तक्ष की प्रमानाम्ट पर्तक्ष को पर्मानचा कोई जरूरत नहीं होता है अब लोग सब जामने है जो बात है जो है इसमें छुपाने करने की कोई बात है नहीं तो कथनी और करनी में इंकाद जमीन आस्मान का फर्क है जैसे आप ये चीज महसूस करते होंगे कि आज जो सच है उच सच को छुपाने के लिए एक जूट का आडंबर रचा जा रहा है अउद बड़ा आडंबर रचा जा रहा है जूट का सवाल ये है कि ये जूट का आडंबर क्यों रचा जा रहा है जूट का आडंबर इसलिए रचा जा रहा है कि हर चुनाओं में जब चुनाओं आए तो बात इस पे नहीं हो कि कौन अच्छा है बात इस पे हो मोदी नहीं तो कौन आपने देखा होगा दो हजार उन्निस के चुनाओं के बक्त भाजपा के लोगों के पास एक भी सावर का जवाब नहीं था किसी भी पान की दुकान पे खरा हो करके आप उससे पूछते कि यार सब बात तो ठीक है लेकिन ये बताओ किसी के खाते में पर रहलाग रुप्या नहीं आया दो करोर नोकरी नहीं पैदा हुई किसानों की आमदनी दुगनी नहीं हुई महिलाओं पे अत्याचार नहीं रुका महंगाई कम नहीं हुई रस्टाचार कम नहीं हुआ तो क्या तुमको ये बात ठीक लगती है तो भाजपा की कारिकरता का जवाब होता था कि देखो तुम काम नहीं कर रही है. मुदी नहीं तो कौन? यह पुचा जाता है ना? ये अपने आप तयार ही हुआ है. इसको तयार करने के लिए पैसा खर्ट किया गया है. इन्वेस्टिमेंट हुआ है. और इन्वेस्टिमेंट कैसे होता है? यह मैं बताता हूँ. सिनेमा आप लोग देखते होंगे सपोज कीजिए कि मेरे बाप के पास बहुत पैसा हो और हमको सोक हो हीरो होने का तो मेरा बात क्या करेगा मेरा बात किसी डिरेक्टर को पकरेगा यह सुनो एक कहानी लिखवा के लाओ मेरा बेटा हीरो होगा हमको तो आप देखी रहे हैं पाँच फुट पाँच इंच है तो हीरो जैसा हाइट तो मेरा है नहीं लेकिन हमको हीरो होना है तो हम हीरो कैसे होंगे तो हम चाप फुट पाँच इंच का आदमी खोजगर के लाएंगे तब उसके सामने हम लंबा दिखेंगे इस बात को समझ रहेंगे कोई भी आप हिंदी सिनेमा का गाना देखिएगा हिरोईन जैसी हो उससे ज़्यादा खोजगर के महिला को लाया जाता है खराब मैं नहीं बोल रहा हूँ मैं खराब किसी को नहीं मानता हूँ लेकिन उससे तुलना में देखने में वो अच्छी ना लगे अथोरा उसमें मेक अप, पाउडर, लिपिस्टीक ये सब भी लगाया जाता है अव बेचारी अपना पीछे में इस इसे कर रही है तो सारे दर्सक का नजर किस पे रहता है हीरो पे, नहीं, हीरोईन पे नजर रहता है अब पीछे में जो बिस-पचीस गोल नाच रहा है उसको कोई नहीं देखता है उसको दुदुस और उपया दे करके बुला लिया उसको कोई नहीं देख रहा है अब टीवी पे अगर दिन रात आपको मदी मदी चलेगा तो आपके दिमाग में क्या लगेगा? आपको लगेगा कि इसके अलाबेच हिंदुस्तान में कोई है ही नहीं, यही हीडो है, यही है मेरा जुता है जपानी, किसी को, किसी को पधान मंदरी चुना चाहिए, यही हो र जाए नहीं, अब दिन राज Tv पे होगा मोधी मोधी, भरे गूड मॉर्निंग, फेमली के वाटसेप गुरूप में मोधी, असाओं को जो है गुड नाइट, सुसुराल के वाटसेप गुरूप में मोधी, पेट्रोइपं पे मोधी, टीवी पे मोधी, पान दुकान पे मोधी तो आपका दिमाज अपने आप कहने लगेगा मोधी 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 सिनमा देखते हैं ना आप इस परियोग को जाकर के कीजिए आज अपने घर में कि एक गाना चलाईएगा और देखेगा कि हीरो के पीछे में 50 गोलंबा नाच रहा है एकदम बहिया कमर हिला रहा हो सेता है कि हीरो से ज्यादा अच्छा डांस कर रहा हो कौन देखता है उसको क्योंकि हीरो को इस तरीके से प्रोजेक्ट किया जाता है यह जो सामने में कैमरा पे काम कर रहे हैं इसे बहुत बयानिक लोग हैं इनको बहुत नोलज ही आपको बचा देंगे कि कैसे जो आप पीछे-पेठे हुए सब आदमी को बलर कर देंगे और मेरा ही मूँ रहेगा तो आपको अगर ये लग रहा है कि आप पधान मंत्री चुन रहे हैं ऐसा बिल्कुल भी नहीं है आप से ये सबाल किया गया है कोईस्चन भी सेट है और आंसर भी सेट है देश का पधान मंत्री कौन होना चाहिए ए नरेंद्र मोदी बी जो भाजबा का सबसे अच्छा नेता हो सी जिसको आरेसेस बहुत प्यार करता हो डी जो पुझी पतियों का दुलारा हो और ई उपरोत सभी तो आपके पास ऑपसों ही एक है और आप हमको बताइए यह हिंदुस्तान है कसमीर से लेकर करके कण्या कुमारी तक जब आप चलेंगे ना तो इतनी भासाएं हैं जितना आपका उमर नहीं होगा, कितना उमर होगा जदा जदा आपका, 30 साल, 35 साल, है, हजारों भासा हैं हिंदुस्तान में, हजारों भासा हैं, हजारों संस्कृति हैं, हजारों बोलिया हैं, और हजारों साल का इतिहाज, जिस देश के पास हो, उस देश में अगर ये कहा जा करता है मोधी नहीं तो कौन यह सर्म की बात है इस बाट को अपने दिमाब में डाल लिजीए है बार बार हमारे सामने एक अईसा बिकल्प रखा जाता है जिस बिकल्प की तरफ हमको भेजने का पर्यास किया जा रहा है जैसे थंदा मतलब थंदा मतलब कोका कोला कोका कोला होता है थंदा मतलब है नारियल पानी नहीं होता है लसी सब्तू दही इस अब थंदा नहीं होता है मिसरी सब थंदा होता है तो कोका कोला की से थंदा मतलब हो गया क्योंकि आपके दिमाग में डाल दिया गया। ऐसे दिश चलेगा। अब की बार भार्जपा सरकार में यह सहाब। अब की बार विग्यापन की सरकार है आप ही अपने दिमाग में डाल दिजिए। एडवर्टार्जमेंट की सरकार है और ये एडवर्टार्जमेंट ऐसे नहीं होता है कोई अगर आपका दोस्त हो तो उसको पूछिएगा कि आखबार में अगर हम अपना फोटू छपवाना चाहते हैं तो कितना माल लगेगा बताना जरा कितना पैसा लगेगा दफ सकेंड अगर टीवी पे आएंगे तो कितना पैसा लगेगा विपक्ष कमजोर है ये ऐसा सक्च नहीं है सत्तर सालमानली जो कोई पार्टी राज किया हो अचानक से वो कमजोर कैसे हो गया है क्योंकि उसको जो मजबूत बनाने वाली सक्तिया थी न वो अपना पाला बदल है कि मेरी बात समझे कि जो उसको मजबूत बनाने वाली सक्तियां थी उसने कहा कि अब हम इस घोरे पे दावने लगाएंगे हमको नया धोरा चाहिए तो अन्ना हजारे का अंदोलन हुआ अब पूरा देश बोला अन्ना नहीं आंधी है देश का दूसरा गांधी है अग कब अन्ना होते होते मोधी मोधी होने लगा जिसको पता ही नहीं चला है हो गया मोधी मोधी आ गया मोधी जी और वादा क्या करके आए सबका साथ सबका विकास अले दना दन जो है लोगों को कभी मांस के नाम पे कभी मंदिर के नाम पे कभी मस्जिद के नाम पे उनकी हत्त्या बंद हो रही हैं आज उत्तर प्रदेश की खबर है कि 25,000 होमगाड को नौकरियों से निकाल दिया गया है इसलिए मैं आप तमाम लोगों से ये आग्रह करने आया हूं कि देश खत्रे में है बचाईए इस देश को हो सकता है कि आपके पास कोई चुनावी विकल्प नहीं हो को कोई अल्टरनेटिव एलेक्टोरल ऑप्सन नहीं हो लेकिन ये देश हम सबका है ये संस्कृति हमारी है ये परंपरा हमारी है इस देश में हचारों साल से सभी धर्म के लोग मिल जूल करके रहते आये हैं ज्यादा दूर मत जाईए अपने ही सहर को देखिए आप कि आपके सहर में मस्जिद है मन्दिर है दर्गाह है गुर्द्वारा है चर्च है बुद्ध बिहार है ये हिंदुस्तान है जिसको घुलबरगाल रिप्रजेंट करता है इस बातको समझे बचाईए इसकी संस्कृति को लोग हिंदी बोलते हैं उर्दू बोलते हैं कंणर बोलते हैं अंग्रेजी बोलते हैं तेलगू बोलते हैं मराखी बोलते हैं इतनी भासा में बोली जाती हैं सिर्फ और सिर्फ आपके सहर में बचाईए इस संस्कृति को बचाईए इस देश को यह जिम्मेवारी आज आपके कंधे के है और इसको जो तोरने का प्रियास कर रहे हैं वो तोरने वाले लोग बरी चालाकी से जो इसको बचाने वाले लोग हैं उनको ही टुग्रे टुग्रे गैंग का सदस से बता रहे हैं एक बार हमको एक पत्रकार ने पूछा क्या आप टुग्रे टुग्रे केंग के सदस हैं क्या हम बले हम किसी के टुग्रे पे नहीं बलते हैं माबाब की महनत से पैदा हुए हैं माबाब की महनत से जो है पाले पोसे गए हैं और देश की जनता के पैसों पे पहे हैं किसी की टुग्रे पे नहीं पलते हैं जो लोग इस दूसरे के टुग्रों पे पलते हैं वही दूसरों को टुग्रे टुग्रे बोलते हैं को नाकाम करना चाहते हैं हम यह कहते हैं कि हम इंदुस्तान के नागरिक हैं संभिधान ने हमको अधिकार दिया है और हमारा अधिकार समानता का अधिकार है निया का अधिकार है बराबरी का अधिकार है सब को सिछ्छा मिलने का अधिकार है इन सवालों पर हम यह लगते हैं हम सब्सक्राइब कि अगर हमारे शरीर की तरह है तो इसका कोई भी अंग जरुरत से ज्यादा लमबा हो गया है तो वो स्वस्थता की नहीं बिगलांगता की निशानी है कोई भी समाज एक जुटत ही रह सकता है तभी वो समाज बहतर हो सकता है तभी वो समाज सक्ति साली हो सकता है जब हम उस सरीर के एक एक अंग को बराबरी के तोर पे लें जैसा सरीर के साथ होता है ऐसा होता है क्या? कि बाया और उंगली को काते तो दर्द नहीं होगा और दाया और उंगली को काते तो दर्द होगा ऐसा होता है ग्या फिर ऐसा आप अपने जीवन में कैसे कर पा रहे हैं कि आपकी जात का कोई मरता है तो आपको तकलीफ होता है दूसरी जात का मरता है तो आपको तकलीफ में होता है मैं कहता हूँ कि किसी भी जात और धर्म से पहले आपका जात और धर्म कोई है तो वो मानव है और आपका धर्म मानवता है इस बात को आप याद रखेगा इस मानवता को बचाने के लिए हिंदुस्तान की रच्छा करने के लिए और अपने बुनियादी हग और अधिकार के लिए हमको एक जुठोना परेगा सरको प्याना होगा और बार बास इस सरकार को बताना होगा कि तुमको चुन करके अगर गदी दिये है तो चीन करके गदी ले भी सकते है इस बात को याद रखना इसी लोग तंत्री के स्प्रीट को याद करते हुए इसी डेमोकरटी की थोस को याद करते हुए और एक बात फिर से इस महान धर्ती को वसबना और बंदा नवाज की इस महान धर्ती को नमन करते हैं अपनी बात को खत्म करूँगा सुक्रिया इंकलाब जिंदाबाद, हमारी एक जिंदाबाद, इंकलाब जिंदाबाद